हेलो दोस्तों, मैं फैयाज और आप देख रहे हैं Hindi Tech Videos. आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं एक कमाल का screen recorder, जिसके मदद से आप अपने computer या Laptop के screen को बहुत आसानी से record कर पाएंगे। देखिए, मैं जितने टेम्पलेट बनाता हूं उसमें मैं यही बताता हूं कि अगर टेम्पलेट से आपको वीडियो बनाना है तो उसके लिए चाहिए आपको एक screen recorder. बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर पूछते हैं कि सर हम कौन सा screen recorder laptop और computer ke liye इस्तेमाल करें। हालांकि screen recorder तो बहुत सारे हैं, लेकिन मैं आज आपको एक free screen recorder के बारे में बताऊंगा और वो है OBS। देखिए, अगर आप लोगों ने OBS को देखा होगा तो ऐसा लगता है कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आज की ये मेरी 10 मिनट की वीडियो आप देख लेंगे तो मुझे उम्मीद है और गारंटी है इस बात की कि आप बिल्कुल OBS को समझ जाएंगे कि OBS का इस्तेमाल कैसे करना है और आज के बाद से आप OBS में कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। देखिए, जब OBS को हम ओपन करते हैं तो उसका इंटरफेस काफ़ी मुश्किल दिखता है, लेकिन ऐसा है नहीं, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही कमाल का software है, बिल्कुल free है, हमेशा इसके अपडेट आते रहते हैं और आप OBS की मदद से बहुत सारे ऐसे काम कर सकते हैं जो दूसरे आप screen recorder की मदद से नहीं कर सकते हैं। तो बहुत कमाल का ये software है और आज मैं आपको इसी को दिखाऊंगा। आप देखिए, इसमें तो बहुत सारे फंक्शन है, लेकिन जो काम की चीज़ें हैं और जो आपको शुरुआत में जाननी चाहिए, बस आज हम इस वीडियो में उतनी ही चीज़ें जानेंगे ताकि आप कंफ्यूज ना हो कि ये OBS कैसे चलता है। तो चलिए चलते हैं अपने laptop screen के ऊपर और देखते हैं कि ये OBS कैसे चलता है, इसको कैसे डाउनलोड किया जाता है और इसका कैसा इस्तेमाल किया जाता है। तो ये देखिए, हम आ गए अपने laptop screen के ऊपर और यहाँ पे हमने सिंपली गूगल क्रोम ओपन करना, मैं आपको दिखा देता हूँ, ध्यान से देखिएगा। ये हमने गूगल क्रोम ओपन किया, यहाँ पे आपको गूगल में OBS Studio search करना है। जब आप OBS Studio search करेंगे तो यहाँ पे आपको ऊपर ही यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखाई देगा, अलग अलग प्लेटफॉर्म पे डाउनलोड करने के लिए अलग अलग। यहाँ पे देखिए विंडोज़ दिख रहा है, इसके बाद मैक ओएस है, उसके बाद यहाँ पे लाइनक्स है। तो हमें सिंपली यहाँ पे विंडोज़ विंडोज़ को क्लिक करना है, क्योंकि अगर आपका computer विंडो बेस्ड है तो आप विंडो क्लिक करिए, अगर आप मैकबुक यूज़ करते हैं तो आप मैकबुक यूज़ कर सकते हैं, क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप विंडो पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये डाउनलोड के लिए अवेलेबल हो गया है। यहाँ पे सबसे नीचे देखिए यहाँ पे सेव का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पे आपको कहाँ सेव करना है वो चीज़ें यहाँ पे आप चूज़ कर सकते हैं और जैसे ही आप सेव बटन दबाएंगे ये आपके सिस्टम में सेव हो जाएगा। तो मैंने इसे पहले से ही डाउनलोड कर रखा है, डाउनलोड करके इंस्टॉल कर रखा है। अगर आप computer laptop चलाते हो तो मुझे उम्मीद है कि आप कोई भी software डाउनलोड कैसे किया जाता है और कैसे इंस्टॉल किया जाता है ये बहुत अच्छी तरह से आप जानते होंगे, क्योंकि software इस्तेमाल करना तो बहुत बच्चों की खेल हो गई है आजकल। ठीक है, तो हम इसको मिनिमाइज़ कर देते हैं और हम यहाँ पे अपना OBS खोलते हैं। जब आप पहली बार OBS खोलेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह से खुलेगा और इसी इंटरफेस को देख के लोगों का दिमाग चकरा जाता है कि अरे यार ये तो गड्ढे में गड्ढे, गड्ढे में गड्ढे, screen में screen दिखे पड़ रहा है, तो लोग समझ नहीं पाते कि ये है क्या। देखिए बहुत सिंपल सी चीज़ है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे अभी आपको ऐसा दिख रहा है और देखिए अभी आपको ऐसा दिखेगा। अगर आपको ऐसा इंटरफेस दिखे तो आपको कितना आसान लगेगा कि तो बहुत ही आसान है। सेम चीज़ यहीं पे है। यहाँ पे जब आप OBS में आते हैं तो यहाँ पे सीन्स क्रिएट करने पड़ते हैं। बस बहुत ध्यान से देखिएगा, यहाँ ज़्यादा कुछ नहीं है। देखिए दो ही चीज़ें यहाँ पे देखने वाली चीज़ है अभी, एक तो ये है और यहाँ पे एक ये है। पहला वाला जो है ये सीन्स है और ये है शोज।
तो यहाँ पे सीन्स का मतलब ये हुआ कि आप कुछ एक ऐसा सीन क्रिएट कर लीजिए जो यहाँ आप स्क्रीन पे दिखाना चाहते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे दो सीन क्रिएट किया है। एक सीन पे जब मैं क्लिक करता हूँ तो अभी आप देखेंगे तो यहाँ पे पूरा ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, और दूसरे सीन को जब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो अभी देखेंगे कि पूरा मेरा यहाँ पे डेस्कटॉप पूरा दिख रहा है इसके अंदर। तो देखिए इनको आप डिलीट कर दीजिए, आपको अगर ये नहीं चाहिए तो देखिए जैसे ही आपको ये बहुत सारी चीज़ें दिखें तो आप इसे डिलीट कर दीजिए। देखिए यहाँ पे ये डिलीट हो गया, लेकिन यहाँ पे वंस एक होना चाहिए, तो एक अभी है। और यहाँ पे आप सीन्स जितने चाहे उतने क्रिएट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे प्लस का आइकन है उसे क्लिक करिए और यहाँ सीन टू, आप चाहें तो इसे एक नाम दे सकते हैं या फिर आप scene one, scene two, scene three दे सकते हैं। तो यहाँ ओके कर दीजिए, सीन टू आ गया, ये सीन हो गया, ये सीन टू आ गया। अब देखिए इसमें ब्लैक ब्लैक नहीं है, वो क्यों नहीं है वो आप समझ, ये ब्लैक ब्लैक जो दिख रहा है स्क्रीन, ये ब्लैक ब्लैक क्यों दिख रहा है, मेरा विंडो क्यों नहीं दिख रहा है वो समझ लीजिए। देखिए अगर आप यहाँ ध्यान से देखेंगे तो ये सोर्स वाले फोल्डर में कुछ भी नहीं है यहाँ पे, ठीक है, कोई भी चीज़ अभी ऐड नहीं है। जैसे ही चीज़ें यहाँ पे ऐड करेंगे वैसे ही हमें स्क्रीन पे वो चीज़ें दिखाई देंगी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, प्लस का आइकन है ये, सिंपली इसे क्लिक करिए और यहाँ पे डिस्प्ले कैप्चर, जैसा कि नाम से ही पता है कि डिस्प्ले को कैप्चर करना है, तो जैसे ही हम इसे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसका नाम देंगे डिस्प्ले कैप्चर, ओके कर देंगे, देखिए वो सारी चीज़ें आ गई। यहाँ पे फिर एक विंडो आएगा, हम इसे ओके कर देंगे। अब देखिए ये पहले जैसा हो गया, यानी कि एक अभी सीन टू के अंदर मेरा पूरा डेस्कटॉप दिख रहा है और खाली सीन के ऊपर कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो अब यहाँ आप ध्यान से देखिए, अभी यहाँ पे सीन वन सेलेक्टेड है और यहाँ सोर्स वाले कॉलम में कुछ भी नहीं है, कुछ भी यहाँ पे मैंने अभी ऐड नहीं किया, ठीक है। लेकिन अगर सीन टू में दिखाऊं तो अभी देखिए सीन टू मैंने दिखाया तो यहाँ पे सीन टू सेलेक्टेड है और यहाँ पे सोर्स में डिस्प्ले कैप्चर है। तो जब मैंने डिस्प्ले कैप्चर ऐड किया तभी यहां पे मेरा स्क्रीन शो होना शुरू हुआ, यानी कि आप यहां जो चीज ऐड करेंगे वही चीज यहां पे नजर आएगी। बहुत ही आसान है। अगर आप अपने Laptop या computer के पूरे डेस्कटॉप को कैप्चर करना चाहते हैं तो सिंपली आपको ये डिस्प्ले कैप्चर वाला ऑप्शन यहाँ पे चूज करना है और बस आपको यहाँ पे स्टार्ट रिकॉर्डिंग, अगर यहाँ बटन आप देखेंगे तो स्टार्ट रिकॉर्डिंग का यहाँ आपको बटन मिल जाएगा। जैसे स्टार्ट रिकॉर्डिंग को बटन को आप क्लिक करेंगे आपकी रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी पूरे विंडो की। लेकिन अभी इसमें आवाज नहीं आएगी क्योंकि हमने साउंड के लिए माइक इसमें चूज नहीं किया है। तो उसके लिए देखिए क्या करना है, आपको कहीं कुछ नहीं जाना है, सारा चीज इसी विंडो में होना है, जो भी चीज होना है इसी विंडो के अंदर होना है, इसलिए आपको, और इसमें बस प्लस और माइनस और भी कुछ नहीं है, ज्यादा कुछ नहीं है, आप ध्यान से देखिए। तो हम वापस प्लस को क्लिक करेंगे। अब हमें क्या लेना है, अपने वीडियो में ऑडियो भी डालना है, तो उसके लिए हमारे पास माइक होना चाहिए, माइक जुड़ना चाहिए। तो आप अपने Laptop और computer में माइक कनेक्ट कर दीजिए। कनेक्ट करने के बाद प्लस के आइकन को क्लिक कीजिए और यहाँ पे देखिए ऑडियो इनपुट कैप्चर, यानी कि ये पूछ रहा है कि ऑडियो इनपुट कैप्चर डिवाइस क्या आप जोड़ना चाहते हैं, तो ओके, यहाँ पे हम इसे अगर नाम देना चाहते हैं तो नाम दे देंगे, बट ओके दबा देंगे और देखिए यहाँ पे ये आ गया। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि आप कौन से माइक का यूज करना चाहते हैं अपने वीडियो में ऑडियो को रिकॉर्ड करने के लिए। यहाँ पे अगर हम इस ड्रॉप डाउन मेनू को क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे चीजें आ गई, आप कौन सा माइक यूज करना चाहते हैं, तो जो माइक्रोफोन आपने यूज किया यहाँ पे अपने Laptop में लगा रखा है आप उसको यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। माइक्रोफोन एरे मैंने कर दिया और ओके दबा दिया। जैसे ही हम इसे क्लिक करेंगे, एक हमारा इनपुट डिवाइस इसमें ऑडियो इनपुट डिवाइस, या फिर यूं कह लीजिए कि आपका माइक यहाँ इस software के साथ कनेक्ट हो गया। अब जो आप बोलेंगे वो आवाज़ भी रिकॉर्ड होगी जब आप स्क्रीन को रिकॉर्ड करेंगे। अच्छा, आपका माइक कनेक्ट हुआ कि नहीं इसको देखने के लिए देखिए सिंपली आप यहाँ देखिए तो ये ग्राफ ऊपर नीचे हो रहा है। यहाँ पे इस ग्राफ को देखिएगा तो ये ऊपर नीचे हो रहा है। जब जैसे ही मैं बोल रहा हूँ तो ये ग्राफ ऊपर नीचे हो रहा है। तो इसका सिंपल सा मतलब हुआ कि हमारा माइक इसके साथ अटैच हो चुका है, जुड़ चुका है, प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। तो हमने क्या जोड़ा, दो चीज़ें जोड़ी। एक तो हमने डिस्प्ले कैप्चर जोड़ा। डिस्प्ले कैप्चर जोड़ने से क्या हुआ, हमारा जो Laptop या computer का स्क्रीन है वो इस, उसको ये कैप्चर करना शुरू कर दिया। और दूसरा हमने जोड़ा ऑडियो इनपुट कैप्चर डिवाइस, यानी कि जो हम बोलेंगे उस आवाज़ को कैप्चर ये कैसे करेगा वो डिवाइस हमने इसमें जोड़ दिया। बस दो ही चीज़ें। अब मान लीजिए दो चीज़ें हमने जोड़ दी, अब हमें सिर्फ अपनी स्क्रीन को रिकॉर्ड करना और अपनी आवाज़ को डालना है। तो क्या करेंगे, इतना चीज़ होने के बाद स्टार्ट रिकॉर्डिंग को क्लिक कर दीजिए, आपकी रिकॉर्डिंग अभी शुरू हो गई। अभी हमारी रिकॉर्डिंग शुरू हो गई है। अब मैं अगर इसे मिनिमाइज करता हूं और यहाँ पे स्क्रीन पे जो भी चीज़ें मैं करूंगा तो ये रिकॉर्डिंग के दौरान यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है। अगर मैं यहाँ पे देखिए जैसे इसे इस चीज़ को मैं खोलता हूँ और फिर देखते हैं, थोड़ा सा एक दो सेकंड का हम वीडियो बनाते देखते हैं। देखिए ये चीज़ आ गया। अब यहाँ से यहाँ पे ये आ गया, इसको हम अलग अलग देख लेते हैं। यहाँ पे हम कुछ ऐसा खोल लेते हैं, यहाँ पे कुछ ऐसा खोल लेते हैं और फिर अब इसको बंद कर देते हैं। अब मान लीजिए कि हमारी रिकॉर्डिंग हो गई, हमने जो वीडियो बनाना था बना लिया। तो वापस हम OBS को यहाँ से वापस ले आएंगे, मैक्सिमाइज करेंगे और देखिए स्टॉप रिकॉर्डिंग का यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, स्टॉप रिकॉर्डिंग का यहाँ ऑप्शन आ रहा है। यहीं पे पहले स्टार्ट रिकॉर्डिंग था, अभी यहाँ पे स्टॉप रिकॉर्डिंग आ रहा है। तो हम इसे क्लिक कर देंगे, स्टॉप रिकॉर्डिंग कर देंगे और ये हमारी रिकॉर्डिंग बंद हो गई। अब कहाँ गई, हम इसे मिनिमाइज करेंगे और देखिए ये डेस्कटॉप पे ये वाली जो चीज़ है ये हमारी वो रिकॉर्डिंग है जिसे अभी हमने रिकॉर्ड किया था। तो चलिए हम इसे प्ले करके भी देख लेते हैं कि ये क्या रिकॉर्ड हुआ। डबल क्लिक करेंगे और देखिए ये प्ले होता है, देखते हैं कि क्या इसमें आता है।
को क्लिक कर दीजिए, आपकी रिकॉर्डिंग अभी शुरू हो गई।
ये देखिए,
अभी हमारी रिकॉर्डिंग शुरू हो गई है। अब मैं अगर इसे मिनिमाइज करता हूँ और यहाँ पे स्क्रीन पे जो भी चीजें मैं करूंगा तो ये रिकॉर्डिंग के दौरान यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है।
अब देखिए इसमें आवाज भी है, थोड़ा सा आगे कर देते हैं।
अगर मैं यहाँ पे देखिए जैसे इसे इस थोड़ा सा आ गया, इसको हम अलग अलग देख लेते हैं।
ये देखिए, ये देखिए अभी हमारी पूरी रिकॉर्डिंग जो हमने रिकॉर्ड किया था वो सारी चीजें यहाँ पे आ गई।
यहाँ पे हम ऐसा खोल लेते हैं, यहाँ पे कुछ ऐसा खोल लेते हैं और फिर हम इसको बंद कर देते हैं। अब मान लीजिए कि हमारी रिकॉर्डिंग हो गई, हमने जो वीडियो बनाना था बना लिया, तो वापस हम OBS को यहाँ से वापस ले आएंगे, मैक्सिमाइज करेंगे और देखिए स्टॉप रिकॉर्डिंग का यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, स्टॉप रिकॉर्डिंग का यहाँ ऑप्शन आता है।
हालांकि मैंने इसमें माइक भी नहीं लगाया था ना, Laptop का ही माइक है ये। माइक तो मैंने अभी यहाँ कैमरे में लगा रखा है। ये देखिए, अब मैं इस वीडियो को बंद कर देता हूँ। तो अभी आपने देखा कि जो हमने रिकॉर्डिंग किया था उसे हमने प्ले करके देखा था, काफ़ी बढ़िया रिकॉर्डिंग है और इसमें कोई झमेला नहीं है। अब जब ये रिकॉर्डिंग हो जाती है तो आपको इसको एडिट करना पड़ेगा। अब देखिए अगर आपके पास कोई अच्छा वीडियो एडिटर नहीं है तो आप इसको अपने मोबाइल में डालिए, काइन मास्टर की मदद से एडिट कीजिए। एडिट क्या करना होता है, शुरू के कुछ हिस्से काटने होते हैं और आखिरी का कुछ हिस्सा काटना होता है। इन सारे हिस्सों को काटेंगे, उसके बाद बीच में आप वीडियो लेंगे और फिर इसको आप YouTube पे अपलोड कर देंगे। बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है OBS। हालांकि इसमें करने के लिए बहुत सी चीज़ें हैं, ऐसा नहीं है कि OBS सिर्फ इतना ही है। OBS के अंदर बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। यहाँ से आप लाइव जा सकते हैं, यहाँ से आप स्क्रॉल वाली चीज़ें लगा सकते हैं अपने वीडियो के अंदर, बहुत सी चीज़ें कर सकते हैं। अगर आप लोगों को वो सारी चीज़ें चाहिए, अगर आप लोगों को इंटरेस्ट है OBS के अंदर, अगर आप सारी चीज़ें सीखना चाहते हैं तो अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो उन सब पे मैं वीडियो बताऊंगा।
अगले वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि OBS से आप कैसे ऑनलाइन पढ़ा सकते हैं या फिर ऑफलाइन वीडियो कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें अगले वीडियो में बताऊंगा कि पावर पॉइंट के मदद से आप OBS और पावर पॉइंट दोनों की मदद से आप कैसे वीडियो बना सकते हैं आराम से स्क्रीन को रिकॉर्ड करके। अभी तो मैंने आपको एग्जाम्पल दिखाया, लेकिन मैं अगले वीडियो में दिखाऊंगा पावर पॉइंट से वीडियो को रिकॉर्ड करके और बनाऊंगा मैं आपके लिए एक वीडियो और फिर मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये वीडियो कैसे लगी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।